EXAM POINTER HISTORY GS एक लाख क्वेश्चन है इसमें। Youth competition times, UPPCS, CLT grade, PGT, TGT और सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इतिहास, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन, आधुनिक। तो देखते हैं इसमें कौन सा प्रश्न है। तो ये हम खोलते हैं। हड़प्पा सिंधु सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ेंगे। वन लाइन प्रश्न है इसमें। सामान्य तथ्यात्मक विवरण जो दिया है, साधारण सिंधु सभ्यता किन नामों से जाना जाता है? तो ये देखिए, सिंधु सभ्यता पहला हो गया, सिंधु घाटी की सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता, चार नामों से जाना जाता है सिंधु सभ्यता। हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत है पुरातात्विक उत्खनन। सिंधु सभ्यता का किस काल से संबंधित है? आध ऐतिहासिक काल से। सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल कितने लाख वर्ग किलोमीटर है? लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर। रेडियो कार्बन सी चौदह द्वारा विश्लेषित सिंधु सभ्यता की सर्वाधिक मान्य तिथि है लगभग बत्तीस सौ तेईस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ ईसा पूर्व। सी चौदह जो है ये पता लगाते हैं कितने वर्ष पुराना है। विभिन्न स्थान स्थलों से प्राप्त असंशोधित रेडियो कार्बन चौदह के आधार पर हड़प्पा संस्कृति, आरंभिक हड़प्पा सभ्यता बत्तीस सौ से छब्बीस सौ ईसा पूर्व, नगरीय हड़प्पा सभ्यता जो है छब्बीस सौ से उन्नीस सौ ईसा पूर्व, उत्तरी हड़प्पा सभ्यता उन्नीस सौ से तेरह सौ ईसा पूर्व। हड़प्पा सभ्यता की आकृति कैसी है? त्रिभुजाकार। हड़प्पा संस्कृति मानी जाती है कांस्य युगीन तथा अर्ध ऐतिहासिक मानी जाती है। देखिए यहाँ पर बनाया गया है फिगर भी। सिंधु सभ्यता का विस्तार जो है उत्तर में मांडा जम्मू कश्मीर, फिर दक्षिण में दैमाबाद महाराष्ट्र और पूर्व में आलमगीरपुर मेरठ में है उत्तर प्रदेश, पश्चिम में जो है सुतकांगेडोर मकराना तट प्रदेश जो है चौदह सौ ऊपर से नीचे है सोलह सौ पश्चिम से पूर्व है। और विभिन्न विद्वानों द्वारा निर्धारित सिंधु सभ्यता की तिथि निर्धारित की गई है। जॉन मार्शल जो है बत्तीस सौ पचास से सत्ताईस सौ पचास मानते हैं। अर्नेस्ट मैक अट्ठाईस सौ से पच्चीस सौ ईसा पूर्व मानते हैं। मधो स्वरूप वर्ष पैंतीस सौ से सत्ताईस सौ ईसा पूर्व मानते हैं। सी जे गैंड तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से सत्रह सौ ईसा पूर्व। मार्टिमर व्हीलर जो है पच्चीस सौ से 1500 ईसा पूर्व मानते हैं। फेयर सर्विस 2000 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व मान, मानते हैं। इसी के आधार पर जो है इनका विचार है। सैंधव स्थल की खोज एवं नगर नियोजन। हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष की गई थी? वर्ष 1921 में की गई। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे सर जॉन मार्शल थे। सिंधु सभ्यता को खोज निकालने में किन भारतीय पुरातात्विक पुरातात्विक विदों का विशेष योगदान रहा? तो यह राखल दास बनर्जी तथा दयाराम शर्मा, दयाराम सहनी जी का है। इसमें हड़प्पा के विशाल टीलों की ओर सर्वप्रथम किस पुरातात्विक का ध्यान आकृष्ट हुआ था? चार्ल्स मैसन 1826 में। हड़प्पा का उत्खनन करने वाले प्रथम पुरातात्विक जो इसके महत्व को नहीं समझ पाए थे, ए कनिंघम अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। पूर्ण विकसित हड़प्पा सभ्यता लगभग कितनी शताब्दियों तक जीवित रही? छह शताब्दी तक। हड़प्पा सभ्यता को सिंधु सभ्यता का नाम किस विद्वान ने दिया? सर जॉन मार्शल ने। हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी किस विद्वान ने कहा? स्टुअर्ट पिगट ने। मोहनजोदड़ो को किस एक और नाम से जाना जाता है? मृतकों का टीला कहा जाता है मोहनजोदड़ो को। मोहनजोदड़ो के किले व शहर की सबसे चौड़ी सड़कें थी सात व ग्यारह मीटर। सिंधु सभ्यता की प्रकृति कैसी थी? नगरी। सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है? क्योंकि सबसे पहले खुदाई हड़प्पा नामक स्थान पर हुई थी। सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व रखे जाने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? मृदभांड। विशेष तथ्य है, सिंधु घाटी की संस्कृति वैदिक सभ्यता से भिन्न थी क्योंकि इनके पास नगरीय सुविधा थी, इनके पास चित्रलेखी लिपि थी, इनको लोहा और रक्षा शस्त्रों के ज्ञान का अभाव था। सिंधु सभ्यता के किस स्थल को पतन नगर के नाम से भी जाना जाता है? लोथल। दधेरी एक पर्वतीय हड़प्पी पुरास्थली है पंजाब का। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा बड़ा पुरास्थल है राखीगढ़ी हरियाणा में। हड़प्पा संस्कृति के स्थलों का सर्वाधिक संकेंद्रण किन नदियों के किनारे से प्राप्त हुआ? घग्गर एवं हकारा से।
हड़प्पा सभ्यता में कच्ची ईंटों से किलेबंदी किस काल को प्रदर्शित करती है? प्र हड़प्पा काल की। गोदावरी नदी घाटी क्षेत्र प्रवारा नदी में विकसित सैंधव स्थल है दैमाबाद। दैमाबाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये प्रवारा नदी। प्राक सिंधु सभ्यता और सिंधु सभ्यता के अवशेष किस स्थल से प्राप्त हुए? बनावली एवं कालीबंगा से। मेसोपोटामिया अभिलेखों में उल्लिखित मेलुहा की पहचान किसके साथ की जाती है? सिंधु क्षेत्र से। हड़प्पी स्थल मांडा जो भारत की सीमा के सबसे उत्तरी छोर को अंकित करता है, किस नदी तट पर अवस्थित है? चिनाब नदी पर। हड़प्पी संस्कृति का वह कौन सा पूरा स्थल है जो जहाँ से दुर्ग तथा नीचे के नगर दोनों अलग अलग प्राचीर से घिरे हुए हैं? कालीबंगा से। पाकिस्तान के चोलिस्तान के रेगिस्तान में सरस्वती नदी के शुष्क तल पर बड़ी संख्या में सैंधव स्थल को खोजने वाला विद्वान है मोहम्मद रफीक मुगल। सैंधव सभ्यता के सबसे पूर्वी स्थल आलम आलमगीरपुर का उत्खनन कार्य किस विद्वान ने किया था? यज्ञदत्त शर्मा ने 1950 में। हड़प्पा संस्कृति की पूर्वी सीमा थी आलमगीरपुर, उत्तर प्रदेश। सैंधव स्थल आलमगीरपुर मेरठ किस नदी के किनारे स्थित है? हिंडन नदी के बाएं तट पर। किस हड़प्पाई स्थल से चिनाई के कार्य से दक्षिण प्रस्तार का प्रयोग कच्ची ईंटों के साथ किया जाता है? धौलावीरा से। सैंधव सभ्यता के किस स्थल से मानव नगर का प्रमाण प्राप्त है? धौलावीरा से। सैंधव सभ्यता के किस स्थल से गोडीवाड़ा का साक्ष्य प्राप्त हुआ? लोथल से। सैंधव स्थल चन्हुदड़ो के उत्खनन कार्य का निर्देशक किस विद्वान ने किया था? इंजीनियर जे एच मैके ने। राजस्थान के कालीबंगा और हरियाणा के बनावली हड़प्पा पूर्व अवस्था को कहा जाता है चलकोलिथिक ताम्रपाषाणिक। सैंधव सभ्यता का प्रसिद्ध नगर हड़प्पा किस नदी तट पर स्थित है? रावी नदी के बाएं तट पर। वह कौन सा हड़प्पा स्थल है जो दुर्गीकृत नहीं था? चन्हुदड़ो। मूर्ति मिला है? मोहर एवं लिपि मिली है। हड़प्पा सभ्यता में बहुतायत यात्रा में मुद्राओं का निर्माण किया गया सेलखड़ी पर। सिंधु सभ्यता की मोहरों पर किस पशु का अंकन नहीं किया गया? गाय एवं घोड़ा। सिंधु सभ्यता की मोहरों एवं टेराकोटा की कलाकृतियों पर किन पशुओं का अंकन मिलता है? एक सिंही, हाथी, गैंडा और हिरण, बाघ, भेड़ा आदि का। सिंधु सभ्यता में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्य किस रंग का प्रयोग किया गया? लाल रंग का। सिंधु घाटी के निवासियों की सभ्यता के जानने के मूल स्रोत है मोहरे। सिंधु सभ्यता में किस धातु की जानकारी मिलती है? तांबा का। सैंधव सभ्यता के किस स्थल से हड़प्पा लिपि में बहुत बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ एक अभिलेख साइन बोर्ड प्राप्त हुआ? धौलावीरा से। सिंधु सभ्यता में माप तौल का क्या अनुपात था? बाइनरी पद्धति पर एक दो आठ सोलह बत्तीस चौसठ, दशमलव पद्धति पर सोलह चौसठ एक सौ साठ तीन सौ बीस छः सौ चालीस। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल मोहरों के निर्माण का प्रमुख केंद्र था? चन्हुदड़ो। सिंधु सभ्यता के स्थल मोहनजोदड़ो से प्राप्त मोहर पर किन पशुओं के चित्र उत्कीर्ण मिले हैं? बाघ, गैंडा, भैंसा आदि का। सिंधु सभ्यता में सामान्य घरेलू बर्तन किससे बने होते थे? मिट्टी के अच्छी तरह पकाए गए चित्रात्मक बर्तन होते थे। परिवर्तित हड़प्पा काल में पूरा सामग्रियों के साथ चित्रित धूसर पात्र परंपरा के अवशेष प्राप्त हुए। भगवानपुरा से। सिंधु सभ्यता की लिपि की जानकारी प्राप्त होती है मोहरों से। किस सैंधव स्थल से मिट्टी की प्राचीन कालीन दो सौ चौहत्तर मोहरें उत्खनन से? गनेरीवाल से। किस सैंधव स्थल से ताम्र रथ का साक्ष्य प्राप्त है? दैमाबाद से।